फ्रेंड, हमें जब भी कुछ मीठा खाने का मन करता है तो हमें बाज़ार से महँगी मिठाई लानी पड़ती है। तो आज इसी को ध्यान में रखते हुए बहुत कम खर्चे में और बहुत कम टाइम में झटपट एकदम दानेदार बाज़ार जैसा दानेदार और स्वादिष्ट टेस्टी हेल्दी kalakand की recipe लेके आएँगे हम। ये बनाना बहुत ईजी और बहुत ही झटपट है। इसे एकदम कम टाइम में बना के दिखाएँगे, झटपट बना के दिखाएँगे आपको और स्वाद तो ऐसा कि बाज़ार का भी भूल जाएँगे। टेस्ट बहुत ही लाजवाब है, एकदम एक एक दाना खिलकर आएगा। बाज़ार जैसा जो बाज़ार का kalakand होता है वैसा ही। अब इसका आप लड्डू भी बना सकते हैं, खोए का लड्डू बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया है दो लीटर अमूल दूध। ये भैंस वाला दूध है, फुल फैट दूध है, इसी का हमें इस्तेमाल करना है। आप बहुत कम खर्चे में ढेर सारी मिठाई घर पे ही बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड। बाज़ार से जितने में आप ढाई सौ ग्राम मिठाई लेकर आएँगे उतने में आपका एक किलो मिठाई घर पे बन के रेडी हो जाएगा। और ये भी नहीं है कि इसे बनाने में ताम झाम है और ज़्यादा टाइम लगेगा, मात्र 10 से 15 मिनट में आपका मिठाई बन जाएगा पूरा एक किलो। तो दो लीटर दूध को मैंने कढ़ाई में डाल लिया है और इसे गैस पे चढ़ा लिया है। बस एक उबाल आने तक हम इसे गरम करेंगे। जब एक उबाल आ जाएगा तो आधा लीटर दूध हम इसमें से निकाल लेंगे। आगे recipe के लिए बहुत झटपट और कम समय में आपको kalakand बनाने का एकदम यूनिक सा recipe बताएँगे। और बाकी जो दूध बचा है उसमें नींबू का पानी डाल के, नींबू जूस डाल के इसका पनीर बना लेना है। एकदम थक्का बड़ा बड़ा टुकड़ों वाला पनीर नहीं चाहिए, हम इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। थोड़ा थोड़ा नींबू का जूस डालेंगे। नींबू के जूस के जगह पर आप विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें पानी मिला लीजिएगा और थोड़ा थोड़ा करके डालना है जब तक कि हमारा दूध अच्छे से फट ना जाए तब तक। तो देख सकते हैं दूध में छोटे छोटे दाने आने शुरू हो गए हैं, दूध फटना शुरू हो गया है। इसी तरीके का हमें दूध चाहिए। आप चाहें तो इसे इसी तरीके से पकाते हुए kalakand का रूप दे सकते हैं, लेकिन हमें कम टाइम में बनाना है, बहुत कम टाइम में। तो दूध हमारा लमसम फट चुका है, देख सकते हैं। थोड़ा सा और इसे फाड़ेंगे ताकि पूरा दूध फट जाए, पानी जैसा हो जाए। और ज़्यादा बड़ा बड़ा थक्का भी नहीं बना है, टुकड़ा भी नहीं है। कंटिन्यू चलाएँगे तो ज़्यादा बड़ा बड़ा टुकड़ा नहीं होगा, हमें ऐसा ही चाहिए। तो इसे गैस से हमें उतार लेना है और इसे हमें छान लेना है फ्रेंड। तो देख सकते हैं दूध बहुत अच्छे से फट चुका है। मेरे तरीके से आप बनाएँगे तो मात्र 10 से 15 मिनट में आपका जो मिठाई है बनके रेडी हो जाएगा। तो इसे छान लेना कुछ इस तरीके से। तो पनीर को मैंने निकाल लिया है, जो पानी बचा है इससे आप खाने में प्रयोग कर सकते हैं। इससे चावल बना सकते हैं, सब्जी में डाल सकते हैं, दाल में डाल सकते हैं। इस पानी से आप चावल बनाएँगे तो बहुत ही स्वादिष्ट होता है, एकदम लगेगा कि दूध का चावल है। तो पनीर बहुत अच्छे से फट चुका है। जो बाकी हमने दूध बचा के रखा था, कढ़ाई में डाल लेंगे और दूध को आधा होने तक पकाना है। दूध जब जल के गाढ़ा हो जाए, आधा हो जाए, तब तक हमें पकाना है। और तीन इलायची ले लिया है, इलायची को कूट के हमें रख लेना है। बाद में इसका इस्तेमाल करेंगे। आपके पास इलायची पाउडर हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो बहुत झटपट, बहुत जल्दी और एकदम danedar, market से भी अच्छा कम टाइम में हमें बनाना है। तो दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है, आधा हो चुका है। जो हमने अपना पनीर रखा था, पनीर को इसी वक्त डाल लेना है और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हमें चलाना है। ठंडा होने पर पनीर जम जाता है तो पनीर का बड़ा टुकड़ा हमें नहीं चाहिए, एकदम इक्वली चलाते रहेंगे ताकि जो पनीर है एकदम टुकड़ों में हो जाए। और इलायची पाउडर को इसी वक्त डाल लेना है और इसे अच्छे से पकाते हुए मिक्स करेंगे एकदम गाढ़ा होने तक। ये बहुत झटपट बन जाता है। जितने में आप market से ढाई सौ ग्राम kalakand लेके आएंगे, उतने खर्चे में आप घर पे एक किलो kalakand बना के रेडी कर लेंगे। तो चलिए डाल लेते हैं इसमें मीठा अपने अकॉर्डिंग चीनी डाल लिया है मैंने, डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाला है। आप जितना कम ज़्यादा मीठा खाना चाहते हो उस हिसाब से रखिएगा, क्योंकि kalakand जो होता है हल्का मीठा होता है, ज़्यादा मीठा नहीं होता है, इसलिए मैंने भी थोड़ा ही चीनी डाला है। चीनी डालने पर ये थोड़ा और लिक्विड ही हो जाता है, तो इसे पका लेना है एकदम सूखा होने तक। इसे पकने में आठ से दस मिनट लगेगा पूरा मिठाई बनने में। बहुत जल्दी झटपट आपका मिठाई बनके हो जाता है रेडी। इधर बर्तन ग्रीस करके रख लेते हैं जब तक हमारा मिठाई पक रहा है, बन रहा है। तो मैंने आधा किलो वाला मिठाई का डब्बा लिया है, इसे ग्रीस कर लिया है। फिर मुझे ध्यान आया कि इसमें प्लास्टिक नीचे लगा होता है तो इसमें गर्मा गर्म मिठाई डालना अच्छा नहीं होगा, तो इसलिए मैं उसमें नहीं बनाई थी, बाद में आपको दिखाऊंगी। इधर हमारा मिठाई भी पक रहा है और किनारों को छुड़ाते हुए इसे चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे ताकि हमारी मिठाई जले ना। और इस वक्त हम डालेंगे एक चम्मच घी। घी डालने से बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है, लाइट आ जाती है हमारे मिठाई में और टेस्ट भी बढ़ जाता है, स्वाद बहुत अच्छा आता है। और चारों तरफ से कढ़ाई के किनारों को छुड़ाते रहेंगे ताकि हमारा जो मिठाई है वेस्ट ना हो। और गैस का फ्लेम मीडियम करके पकाएंगे तो मिठाई एकदम बाज़ार जैसा कलर आएगा, खिला खिला।
अगर इससे भी ज़्यादा सफ़ेद kalakand बनाना चाहते हो तो एक पिंच इसमें हाइड्रो डाल दीजिएगा तो एकदम सफ़ेद सफ़ेद kalakand बनेगा। market वाले हलवाई जो है उसका प्रयोग करते हैं, मिठाई भी रसगुल्ला बनाते हैं या कोई भी मिठाई सफ़ेद वाली बनाते हैं तो उसमें हाइड्रो का प्रयोग करते हैं। हाइड्रो कलर को फाड़ देता है, एकदम सफ़ेद कर देता है। तो उसमें चाहे तो आप डाल सकते हैं। हमारी मिठाई जो बन के हो गई है रेडी। मैंने इधर थाली ग्रीस करके रेडी रखा था। इसमें अपना सारा मिठाई हम डाल लेंगे और चाहे तो आप एक मिनट के लिए और इसे पका सकते हैं फ्रेंड, थोड़ा सा ये और टाइट हो जाए। तो जो इसमें अभी थोड़ा मेरा लूज था, थाली में डालने के बाद पता चला क्योंकि उसमें से जूस किनारे पे आ रहा था जो चाशनी था, तो थोड़ा सा एक मिनट के लिए और पका लेंगे तो ये थोड़ा और टाइट हो जाएगा। अब बहुत अच्छा पीस कट के आएगा, काटने में चाकू में लगेगा नहीं। तो इसलिए मैं बता रही थी क्योंकि मैं जब इसे कट कर रही थी तो चाकू में पूरा चिपक रहा था। तो देख सकते हैं किनारे पर पूरा इसका चाशनी आ गया है। तो मैंने इसे दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था, जिससे ये अच्छे से सेट हो चुका है। और इसे अच्छे से काट लेते हैं अपने मनपसंद साइज में। तो लीजिए, बहुत कम समय में झटपट एक किलो आपका kalakand बन के तैयार हो गया है। सौ से डेढ़ सौ रुपये लगेंगे, क्योंकि दूध दो लीटर लेंगे तो आपको साठ रुपये या पचास रुपये के हिसाब से मिल जाएगा। तो आपका सवा सौ या डेढ़ सौ में आपका एक किलो kalakand बन के हो जाएगा रेडी। तो गाइस, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरीके की जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाए और उस रेसिपी का आप लुत्फ़ उठा सकें। अगर मेरे फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। आप kalakand का लड्डू भी बना सकते हैं फ्रेंड। जो टुकड़ा बच गया था, टूट गया था, उसका मैंने छोटा-छोटा लड्डू बना लिया जो बच्चों को बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड, वीडियो को पूरा पूरा वॉच कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा, लाइक शेयर कमेंट अवश्य कर दीजिएगा फ्रेंड, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। आपके लाइक और कमेंट से मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होती हूँ और इस तरीके की वीडियो लेकर आती रहती हूँ। तो फ्रेंड, वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा और अच्छा बुरा जैसा भी हो कमेंट अवश्य कीजिएगा। तो फिर इसी तरीके की हम मज़ेदार मज़ेदार recipe लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।